Hello friends, welcome to master study hub. आज के वीडियो में बात करेंगे जीके के 25 इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस पर, जो कि आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो पसंद है तो like और शेयर ज़रूर करिए। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नमस्कार दोस्तों, मैं शानू राणा, शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, ये हैं जीके के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं, भारत में अक्टूबर 2019 से महारत्न कंपनियों की संख्या कितनी है? तो फ्रेंड्स, भारत में अक्टूबर 2019 से महारत्न कंपनियों की संख्या हो चुकी है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, 10 महारत्न कंपनियों की संख्या हो चुकी है। और इससे पहले महारत्न कंपनियों की संख्या कितनी हुआ करती थी? 8 हुआ करती थी। तो फ्रेंड्स, महारत्न कंपनियों के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, जिसमें मैंने इनकी इसकी स्थापना और सीईओ, मैंने सब कुछ जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं मैंने सब कुछ उस वीडियो में बताया हुआ है। अगर आप लोगों ने वीडियो ना देखी हो तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है, आप लोग वहां से जाकर देख सकते हैं। तो बात करेंगे फ्रेंड्स, महारत्न कंपनियां, जो दो महारत्न कंपनियां बनाई गई हैं वो कौन-कौन सी बनाई गई हैं? तो एच पी सी एल यानी कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड और दूसरी है पी जी सी एल। कौन सी है? पी जी सी एल यानी कि power grid corporation of limited. तो इन दो कंपनियों को अक्टूबर 2019 में महारत्न कंपनी का दर्जा मिल चुका है। अगर बात करें प्रेजेंट में नवरत्न कंपनियां कितनी हैं, तो प्रेजेंट में नवरत्न कंपनियां जो हैं वो 14 हैं। कितनी हैं? 14 हैं। और महारत्न कंपनियां कितनी हैं? 10 हैं। क्वेश्चन नंबर टू, संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार राज्यों की सीमाओं को बदलने के लिए किसकी सहमति की आवश्यकता है? तो फ्रेंड्स, संवैधानिक जो प्रावधानों के अनुसार राज्यों की सीमाओं को बदलने के लिए किसकी सहमति की आवश्यकता होती है इनमें से? तो सबसे पहले देखेंगे राज्य के विधानसभा सदन की, या राज्य के मुख्यमंत्री की, या राज्य की नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, राज्य के विधानसभा सदन की आवश्यकता होती है और राज्य के मुख्यमंत्री की भी आवश्यकता होती है, लेकिन जो राज्य होता है, जो संबंधित राज्य होता है, उसकी आवश्यकता नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। आर्टिकल तीन के अनुसार क्या करते हैं? आर्टिकल तीन के अनुसार किसी भी नए राज्य का गठन या नए राज्य की सीमा परिवर्तन या नाम परिवर्तन कर सकते हैं, जो कि संसद की साधारण बहुमत के द्वारा किया जाता है। और ऐसे विधेयक को राष्ट्रपति की जो सहमति होती है उसकी अनिवार्य होती है, यानी कि राष्ट्रपति की सहमति से ही ये विधेयक प्रस्तुत किए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, सर्वप्रथम डिजिटल इकोनॉमी रिपोर्ट 2019 किसके द्वारा जारी की गई? तो सर्वप्रथम डिजिटल इकोनॉमी रिपोर्ट 2019 ये जारी की गई है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, अंकटाड के द्वारा। किसके द्वारा? अंकटाड, यानी कि U N C T A D इसकी फुल फॉर्म होती है United Nations Conference trade and development. क्या होती है? United Nations conference on trade and development. इसकी स्थापना हुई थी 1964 को। कब हुई थी? 1964 को अंकटाड की स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा में है, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। और अंकटाड के जो प्रेजेंट टाइम में प्रेसिडेंट हैं वो हैं अब्दुल महमूद। कौन है? अब्दुल महमूद। अंकटाड के द्वारा पहली बार अर्थव्यवस्था की डिजिटल रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है। पहले इस रिपोर्ट को सूचना अर्थव्यवस्था रिपोर्ट के नाम से जाना जाता था। किस नाम से? सूचना अर्थव्यवस्था रिपोर्ट। क्वेश्चन नंबर फोर, केंद्रीय बजट 2019-20 में सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों, जिसमें एयर इंडिया भी शामिल है, के विनिवेश से कितनी राशि का लक्ष्य रखा गया है? तो फ्रेंड्स, इसके विनिवेश में कितनी राशि का लक्ष्य रखा गया है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, एक लाख पाँच हज़ार करोड़ रुपए का इसमें लक्ष्य रखा गया है। और बात करें अगर केंद्रीय बजट 2019-20 किसने प्रस्तुत किया था, तो हमारी वित्त मंत्री जो है निर्मला सीतारमण जी ने इसको प्रस्तुत किया था। ये बजट का लक्ष्य था 2019-20, 2019-20 का ये लक्ष्य था एक लाख पाँच हज़ार करोड़ रुपए। और 2000 और 2020-21 की अगर बात करें, 2020-21 का जो लक्ष्य रखा गया है वो रखा गया है 2.10, कितना? 2.10 लाख करोड़ रुपए। क्वेश्चन नंबर फाइव, वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी निम्नांकित में कौन सा कर शामिल नहीं है? तो इसमें बताना है जीएसटी में इनमें से कौन सा कर शामिल नहीं है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी कि सीमा शुल्क, जो कस्टम ड्यूटी होता है वो जीएसटी में शामिल नहीं किया गया है। बाकी जो है उत्पाद शुल्क और मूल्यवर्धित कर, सेवा कर, इसको जीएसटी में शामिल किया गया है। तो फ्रेंड्स, जीएसटी की बात करें कि ये अस्तित्व में कब से आया है, तो ये 2017 से इसको अस्तित्व में लाया गया है। कब से? 1 जुलाई 2017 से। और ये सबसे पहले कहाँ लागू किया गया था, भारत के किस राज्य में? तो ये असम में इसको लागू किया गया था। तो फ्रेंड्स, अगर सबसे पहले बात करें कि जीएसटी को विश्व में किस देश में सबसे पहले लागू किया गया था, तो उन्नीस सौ चौवन में इसको फ्रांस में लागू किया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से कौन जैव उर्वरक के रूप में उपयोग होता है? तो इनमें से कौन जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग होता है? राइबोजियम, नील हरित शैवाल, एजोला या ये सभी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इन ये सभी जो होते हैं फ्रेंड्स, ये जैव उर्वरक के रूप में इनका यूज़ किया जाता है। जो राइबोजियम होता है, राइबोजियम की बात करते हैं, ये फलीदार फसलों में ये पाया जाता है और जैसे कि दलहन फसलें होती हैं उसमें ये पाया जाता है। नील हरित शैवाल की बात करें तो नील हरित शैवाल ये जीवाणु फाइलम होता है और ये प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ऊर्जा का उत्पादन करता है। एजोला जो होता है फ्रेंड्स, ये एक मवेशियों के जो भोजन का ये क्या करता है, ये एकत्रित करता है। मवेशियों के भोजन के लिए इसको, इसका यूज़ किया जाता है।
क्वेश्चन नंबर सेवन, जगन्नाथपुरी के गर्भगृह में भगवान जगन्नाथ, सुभद्रा एवं बलभद्र की मूर्तियाँ बनी हैं। तो इसमें बताना है जो जगन्नाथपुरी का मंदिर बना है उसमें भगवान जगन्नाथ और सुभद्रा की मूर्तियाँ जो बनी हैं वो किस चीज़ की मूर्तियाँ बनी हुई हैं। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, लकड़ी की मूर्तियाँ बनाई गई हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करेंगे जगन्नाथ का मंदिर जो है ये कहाँ पर स्थित है। जगन्नाथ का मंदिर ये ओडिशा का एक शहर है पुरी, ये यहाँ पर स्थित है। ये हिंदुओं का बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है और इसको चार धाम में भी इसको शामिल किया गया है। इस मंदिर में तीन मुख देवता को विराजमान किया गया है। कौन-कौन है? भगवान जगन्नाथ हैं और उनके बड़े भाई जो हैं बलभद्र और उनकी बहन है सुभद्रा, इनकी लकड़ी की मूर्तियाँ बनवाई गई हैं। अब तो फ्रेंड्स अगर बात करें जगन्नाथपुरी का मंदिर किसने बनवाया था, तो जगन्नाथपुरी का मंदिर बनवाया था कलिंग के एक राजा हुआ करते थे अनंत वर्मन। क्या नाम था? अनंत वर्मन ने ये मंदिर बनवाया था। कलिंग फ्रेंड्स उड़ीसा का पुराना नाम था। और इसका अगर वर्तमान स्वरूप की बात करें तो वर्तमान स्वरूप जो है ये अनंग भीम एक राजा थे, दूसरे राजा थे अनंग भीम, इन्होंने इसका वर्तमान स्वरूप तैयार किया था। क्वेश्चन नंबर एट, भारत में गिद्धों की तेजी से घटती हुई जनसंख्या का मुख्य कारण है। तो इनमें से बताना है भारत की जो गिद्धों की तेजी से घटती हुई जनसंख्या का मुख्य कारण क्या है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा डिफ्लोफिनिक दवा का अत्यधिक प्रयोग। तो फ्रेंड्स जो डिफ्लोफिनिक दवा होती है इसका बहुत ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है, इसीलिए भारत में जो गिद्ध हैं इनकी जनसंख्या तेज़ी से घटती जा रही है। डिफ्लोफिनिक दवा जो होती है फ्रेंड्स ये दर्द में और सूजन में इसका यूज़ किया जाता है। Question number nine, plaster of Paris बना होता है। तो इनमें से बताना है प्लास्टर ऑफ पेरिस किसका बना होता है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, जिप्सम का पीओपी बना होता है। क्या बना होता है? POP, plaster of Paris. और पीओपी जो होता है फ्रेंड्स ये सूखे पाउडर के रूप में पाया जाता है और इसका जो रासायनिक फार्मूला होता है C A S O four dot H two O. क्या होता है? C A S O four dot H two O. इसको कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, किसी भी प्रजाति में गुणसूत्रों की संख्या, तो इनमें से बताना है किसी भी प्रजाति में जो गुणसूत्रों की संख्या होती है क्या होती है? आयु के साथ बढ़ती है या आयु के साथ घटती है या स्थिर रहती है या वजन के साथ बढ़ती है। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, किसी भी प्रजाति में जो गुणसूत्र होते हैं उनकी संख्या स्थिर रहती है, स्टे रहती है। अब बात करें गुणसूत्रों की खोज सर्वप्रथम किसने की थी, तो सर्वप्रथम गुणसूत्रों की खोज की थी कार्ल विल्हेल्म बोन ने। किसने की थी? कार्ल विल्हेल्म बोन ने की थी। मानव कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या 46 होती है। कितनी होती है? 46, जिसमें 23 पेयर में होती है, 23 जोड़े में होती है। क्वेश्चन नंबर 11, प्रच्छन्न बौद्ध किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स प्रच्छन्न बौद्ध इनमें से किसको कहा जाता है? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा शंकर को, यानी कि शंकराचार्य को प्रच्छन्न बौद्ध कहा जाता है।
तो फ्रेंड्स, शंकराचार्य से रिलेटेड एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है कि जो अद्वैतवाद का सिद्धांत है वो किसने दिया था? तो अद्वैतवाद का सिद्धांत शंकराचार्य ने दिया था और शंकराचार्य का जो अद्वैतवाद सिद्धांत है उसमें बौद्ध धर्म के बारे में बताया गया है। बौद्ध धर्म का एक दूसरा संप्रदाय है, महायान संप्रदाय है, उसके बारे में बताया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, लोकायत दर्शन किसको कहा जाता है? तो फ्रेंड्स, लोकायत दर्शन इनमें से किसको कहा जाता है? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, चार वाक को कहा जाता है। लोकायत का मतलब होता है लोगों में या जनों में जो प्रचलित होता है उसको कहा जाता है लोकायत। चारवाक दर्शन जो है फ्रेंड्स, ये एक नास्तिक दर्शन होता है। इसके अनुसार प्रत्यक्ष ही प्रमाण होता है, यानी कि जिन चीज़ों को हम देख सकते हैं, सुन सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, वही प्रमाण होता है। और बाकी जो अप्रत्यक्ष चीज़ें हैं जिनको हम देख नहीं सकते, महसूस नहीं कर सकते हैं, वो उनका अस्तित्व इसमें नहीं बताया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, नवबौद्धवाद के प्रतिपादक कौन है? तो इनमें से बताना है नवबौद्धवाद के प्रतिपादक कौन है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को नवबौद्धवाद का प्रतिपादक कहा जाता है। नवबौद्धवाद या फिर इसको नवयान भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नवयान, यानी कि इसका मतलब होता है नया मार्ग। और इसमें कोई भी जो कुरीतियाँ हैं, जैसे कि जाति से जो भेदभाव करते हैं और जितनी भी इस तरीके की कुरीतियाँ हैं, उसमें इसमें कोई भी स्थान नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, व्यवहारिक वेदांत के प्रतिपादक कौन हैं? तो इनमें से बताना है व्यवहारिक वेदांत के प्रतिपादक कौन हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। स्वामी विवेकानंद को व्यवहारिक वेदांत के प्रतिपादक कहा जाता है। व्यवहारिक वेदांत का मतलब होता है जो आधुनिक जीवन में जो व्यवहारिक जीवन पर लिखे गए जो वेदांत हैं उनको उनका प्रतिपादक कहा जाता है स्वामी विवेकानंद को। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, शंकर के दर्शन को क्या कहा जाता है? यहाँ पर पूरा नाम नहीं दिया गया है, यानी कि शंकराचार्य जी के दर्शन को क्या कहा जाता है, जैसा कि पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया था। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, अद्वैतवाद कहा जाता है शंकराचार्य जी के दर्शन को। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, वर्ष 2019 का शांति नोबेल पुरस्कार किसको प्रदान किया गया? तो इनमें से बताना है 2019 का शांति नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, अबी अहमद अली को दिया गया है और ये इथोपिया के प्रधानमंत्री हैं। तो इनको किस लिए दिया गया है ये शांति का नोबेल पुरस्कार? तो फ्रेंड्स, जो इरिट्रिया एक देश है और इथोपिया, इन दोनों देशों के बीच कई सालों से एक विवाद चल रहा था, युद्ध चल रहा था, जिसका शांतिपूर्ण तरीके से जो अबी अहमद अली हैं इन्होंने अपना शांतिपूर्ण तरीके से इसको, इस युद्ध को समाप्त किया है और इसी के चलते इनको शांति का नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर किसको नियुक्त किया गया है? तो इनमें से बताना है केंद्र शासित जो प्रदेश है लद्दाख, इसका लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी कि उपराज्यपाल इनमें से किसको नियुक्त किया गया है? तो आर के माथुर, यानी कि इनका पूरा नाम है राधा कृष्णन माथुर, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, जो कि लद्दाख के प्रथम उपराज्यपाल हैं। और फ्रेंड्स, जब 2019 में, अक्टूबर 2019 में जम्मू कश्मीर को एक अलग दर्जा दिया गया है केंद्र शासित प्रदेश का, जिसमें जम्मू कश्मीर और लद्दाख इन दो दो केंद्र शासित प्रदेशों में इसको डिवाइड किया गया है। तो जम्मू कश्मीर के जो गवर्नर हैं, जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, वो कौन हैं? तो ये गिरीश चंद्र मुर्मू हैं। कौन है? Girish Chandra Murmu. Question number 18, राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय कृषि वानिकी जो अनुसंधान केंद्र है ये है स्थित, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा झांसी में, और इसको शॉर्ट में आईकार भी कहते हैं, आई सी ए आर। क्या कहते हैं? I C A R. Question number 19, निम्न में भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? तो इनमें से बताना है भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क कौन सा है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय पार्क है, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। इसका पुराना नाम है हेली नेशनल पार्क और कि इसकी स्थापना हुई थी 1936 में। कब हुई थी? 1936 में। भारत में बाघ बचाओ परियोजना शुरू करने के लिए इस जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क का उद्घाटन किया गया था। अब बात करें काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क, ये कहाँ पर है? ये असम में स्थित है, जो कि एक सींग वाले गेंडे के लिए जाना जाता है। हेमिस राष्ट्रीय पार्क ये कहाँ पर है? ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। और राजाजी राष्ट्रीय पार्क ये भी उत्तराखंड में स्थित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग के लेखक कौन है? तो इनमें से बताना है जो साइलेंट स्प्रिंग बुक है इसके लेखक कौन है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा रॉकेल कार्सन, ये साइलेंट स्प्रिंग के लेखक हैं और ये पर्यावरण के ऊपर ये बुक लिखी गई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 का आयोजन कहाँ होगा? तो शीतकालीन ओलंपिक खेल का जो 2022 का आयोजन होगा ये चीन की कैपिटल बीजिंग में होगा और शीतकालीन 2022 का ये चौबीसवां संस्करण होगा, जो कि 4 से 20 फरवरी तक इसका आयोजन किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22, संयुक्त राष्ट्र संघ ने 2011 और 20 घोषित किया है, तो इनमें से बताना है 2011 और 20 किस किस नाम से घोषित किया है। तो इसका राइट आंसर होगा जैव विविधता का दशक इसको घोषित किया गया है। Question number 23, red data book में आंकड़े सम्मिलित हैं, तो जो रेड डेटा बुक है उसमें किस तरीके के आंकड़े लिखे जाते हैं? जो फ्रेंड्स विलुप्त प्रजातियां होती हैं, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, जो विलुप्त प्रजातियां होती हैं वो रेड डेटा बुक में इनको लिखा जाता है। क्वेश्चन नंबर 24, जैव विविधता शब्द की रचना किसने की? तो जैव विविधता शब्द की रचना की थी सबसे पहले, तो राइट आंसर होगा option D Walter G Rosen ने जैव विविधता शब्द की रचना की थी। क्वेश्चन नंबर 25, आज का लास्ट क्वेश्चन, देवरानी जेठानी का मंदिर छत्तीसगढ़ के किस स्थान पर स्थित है? तो फ्रेंड्स देवरानी जेठानी का जो मंदिर है छत्तीसगढ़ के किस स्थान पर स्थित है? तो ये में स्थित है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये थे आज के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। वीडियो कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को like कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।